तीसरा आपके पास क्या है, मीटर सेतु, मीटर सेतु, ठीक है। मीटर सेतु मतलब आपके meter bridge, ठीक है ना। मीटर सेतु मतलब आपके meter bridge, meter bridge, आपके meter bridge. चलो meter bridge जो है पढ़ते हैं। meter bridge बेसिकली होता क्या है, अब देखना meter bridge भी जो है वो शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित युक्ति है। इसकी सहायता से भी हम क्या करते हैं, आपके meter bridge की सहायता से अज्ञात प्रतिरोध के मान की गणना करते हैं, है ना। meter bridge की सहायता से भी हम क्या करते हैं, अज्ञात प्रतिरोध के मान की गणना करते हैं। meter bridge जो होता है ना वो आपके व्हीटस्टोन ब्रिज की तुलना में ज्यादा सुग्राही होता है, अधिक सुग्राही होता है, ठीक है। अच्छा, meter bridge का क्वेश्चन जो आपको मिला है ना, आप अगर गाइड वगैरह खंगालोगे, meter bridge का क्वेश्चन ऐसे मिला है कि निम्न में से कौन से ब्रिज आकार में बड़ा होता है, और यहाँ पर आंसर जो जनरेट हुआ है वो हुआ है स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट। तो meter bridge को ही हम स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं, है ना। meter bridge को हम क्या कहते हैं, स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं। तो अभी आपके पास धीरे धीरे बहुत सारी नॉलेज आना चालू हो गई है कि meter bridge क्या काम करता है, meter bridge आपके पास क्या किस सिद्धांत पर काम करता है, है ना। Meter bridge Wheatstone bridge के रेस्पेक्ट में आपके पास क्या है, है ना। तो फटाफट जो है हम सबसे पहले तो क्या करते हैं, यहाँ पर meter bridge जो है आ, उसका फर्स्ट पॉइंट लिखते हैं। तो पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे कि यह शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित युक्ति है, है ना। यह यह शून्य विक्षेप शून्य विक्षेप सिद्धांत, यह शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित आधारित युक्ति युक्ति है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया कि यह शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित युक्ति है। अच्छा देखना, जरूरी नहीं है कि शून्य विक्षेप सिद्धांत आपको वहां देखने को मिले, अगर ये देखने को मिल जाता है तो बहुत बढ़िया बात है, और अगर ये देखने को नहीं मिलता है ना तो इसकी जगह पर आपको कुछ दूसरा शब्द मिलेगा, और वो शब्द मैं यहाँ पर आपके लिए लिख रहा हूँ, और ये होगा आपके पास व्हीट स्टोन आपके सेतु। क्या होगा आपके व्हीट व्हीट स्टोन ब्रिज। ये व्हीट स्टोन ब्रिज जो है शब्द देखने को मिलेगा, तो तैयार रहना, व्हीट स्टोन ब्रिज या फिर आपके पास क्या है, जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल पर। अभी जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल आपको बताने की जरूरत नहीं है। शून्य विक्षेप सिद्धांत बेसिकली क्या है, परिपथ में स्थित कोई भी दो बिंदुओं के बीच यदि विभव का मान समान हो जाता है, है ना, तो उनके बीच प्रवाहित होने वाली धारा का मान शून्य होता है, और इसे हम क्या कहते हैं, शून्य विक्षेप सिद्धांत कहते हैं, है ना, इसे शून्य विक्षेप सिद्धांत कहते हैं। अगला पॉइंट देखना है यहाँ पर, अगला पॉइंट डिस्कस करते हैं। अगला पॉइंट आपके पास क्या है कि इसका उपयोग अज्ञात प्रतिरोधों का मान ज्ञात करने में किया जाता है, है ना। तो इसका प्रतिरोध, इसका इसका प्रयोग।
का प्रयोग अज्ञात प्रतिरोधों के मापन में किया जाता है। का प्रयोग अज्ञात अज्ञात आपके प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध के मापन मापन में किया जाता है। इसका उपयोग जो है वो अज्ञात प्रतिरोधों के मापन में किया जाता है। तो यहाँ पर मैं अज्ञात प्रतिरोध के नीचे भी अंडरलाइन लगा रहा हूँ, ध्यान रखना। जहां जहां मैं अंडरलाइन लगाऊंगा ना वहां वहां से आपको एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे। तो अगर वो वो पॉइंट भी आपने याद कर लिया ना तो उससे भी आपको काफी अच्छा फायदा हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद देखो हम आगे बातचीत करते हैं। आगे क्या, हम्म अब देखना आगे बात करते हैं कि भी ये जो आपके पास हम meter bridge पढ़ रहे हैं ना, इस meter bridge को हम स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं, है ना। तो स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं। तो इसका दूसरा नाम क्या है कि इसे इसे स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट, है ना, इसे स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट, इसे स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट, इसे स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट ही कहते हैं, ही कहते कहते हैं। अब देखो स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं, इसका मतलब देखना आप समझना कि स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर आपके एक वायर होता है और इस वायर पर हम जोकी को स्लाइड करवाते हैं, है ना। स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट, जहां भी स्लाइड शब्द इस्तेमाल होगा ना कि स्लाइडिंग अ कॉन्टेक्ट, तो स्लाइडिंग अ कॉन्टेक्ट मतलब फिसलता हुआ संपर्क देने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है। और फिसलता हुआ संपर्क अगर है मतलब स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट है, तो स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट के लिए मैं जो है एक शब्द इस्तेमाल करूंगा और वो होगा जोकी, है ना। तो स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट में हम लोग क्या करेंगे, जोकी इस्तेमाल करेंगे, जिसे हम कहते हैं स्पर्शी कुंजी या सर्पी कुंजी, ठीक है। तो जब भी, भी मैं कोई स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करूंगा या आपको लगे कि रिगिडली कोई कांटेक्ट नहीं जुड़ा हुआ है, है ना, कांटेक्ट जो है लगातार स्लाइड हो रहा है, तो वहां पर हम इस की का इस्तेमाल करते हैं। चलो डाल लिया होगा आप लोगों ने। अभी जो है अगले पॉइंट पर बात करते हैं। इसे स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं। अब देखो स्लाइडिंग अगर है तो स्लाइडिंग के लिए आपको इस बड़ी बड़ी इंस्ट्रूमेंट आकार में बड़ा होता है, यह आकार में बड़ा होता है, यह आकार में बड़ा होता है। यह आकार में बड़ा होता है। अच्छा, आकार में बड़ा होता है, इसके नीचे भी अंडरलाइन लगा लेना, ठीक है ना, क्योंकि आपसे पूछेगा निम्न में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट आकार में बड़ा होता है, तो आप बताना कि हमारा meter bridge जो है वो आकार में बड़ा होता है। ठीक है, अभी आप देखना स्लाइडिंग कांटेक्ट के लिए सर्पी कुंजी, ये अगर मान लो आप बोल रहे हो कि स्लाइड वायर इंस्ट्रूमेंट है, मीन्स इसमें स्लाइडिंग कांटेक्ट अवेलेबल है, तो इसका मतलब स्लाइड कांटेक्ट के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे, स्पर्शी या सर्पी या फिर आपके जोकी, ये तीन शब्द आते हैं। तो slide contact, slide contact, contact के लिए के लिए आपके सर्पी, स्लाइड कांटेक्ट के लिए सर्पी जी, सर्पी कुंजी या फिर हम कहते हैं स्पर्शी कुंजी, है ना, स्पर्शी, स्पर्शी कुंजी, स्पर्शी कुंजी या फिर इसका नाम होता है जोकी, है ना, या फिर इसको क्या बोलेंगे हम आपके जोकी, ठीक है ना। तो सर्पी कुंजी, स्पर्शी कुंजी या जोकी का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, का प्रयोग किया जाता है। अब अगर जोकी इस्तेमाल हुआ है ना, तो पता है आपसे एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ फिर पूछेगा कि जोकी है फलाना ठिकाना ये और वो, ठीक है ना। तो जोकी बेसिकली है क्या, हम बोलेंगे जोकी जो है वो एक चालक छड़ होती है। जोकी क्या होती है, चालक छड़। और जोकी क्या काम करती है, बोले फिसलता हुआ संपर्क स्थापित करने के लिए प्रयोग की जाती है। तो जोकी, जोकी is nothing, जोकी जो है वो एक चालक छड़ है जिसका उपयोग हम फिसलता हुआ संपर्क स्थापित करने में करते हैं। ठीक है, तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि जोकी क्या है, है ना, तो आप क्या बोलोगे, बोले जोकी कुछ नहीं है। क्या बोलोगे, जोकी कुछ नहीं है। ठीक है, जोकी जो है वो स्लाइडिंग कांटेक्ट प्रोवाइड करने के लिए प्रयोग की जाती है, ठीक है ना। ये एक चालक छड़ होती है, ठीक है ना। जैसे मान लो मैं इधर अगर मान लो पीछे की तरफ मैं एक छेद कर दूं और इसकी टिप को पेचकस जैसी बना लूं, पेचकस है ना, आगे से ऐसे तीखा होता है, वैसा बना लूं, तो अभी जो है यहाँ मैंने एक छेद किया हुआ है जिससे मैं वायर जोड़ दूंगा और यहाँ पर आपकी क्या है, मैं जो है इस जगह पर कांटेक्ट को टच करने का काम करूंगा। तो अभी मेरी इच्छा जहां पड़ेगी ना वहां जाके इसको मैं टच कर सकता हूं और फिर इसका नाम जो है वो मार्कर नहीं होगा, पेन नहीं होगा, तो फिर हम बोलेंगे जोकी, है ना। जोकी कैसी होती है, बिल्कुल सेम इस तरीके की होती है। फर्क क्या होता है, यहाँ छेद होता है ताकि हम कोई भी आपके सर्किट वायर जो है इस पे जोड़ सके। ये टिप ऐसी नहीं होती है जैसी दिख रही है, ऐसे स्क्रू ड्राइवर जैसी होती है ना, ताकि हम तार के ऊपर इसको ऐसे रेस्ट करवा सके, ताकि तार छूट छूट के भगे नहीं। अभी अगर इससे मैं कह दूं कि यार तुम एक वो जो आपके तार है उस तार को ऐसे पिन करो, तो कर पाओगे क्या?
नहीं कर पाओगे, कर ही नहीं सकते आप, क्योंकि वो रेस्ट नहीं करेगा ना। और कैसा रहा त्योहार? मैंने तो पहले एक क्लास ली तुम्हारी रक्षाबंधन वाली क्लास, फिर उसके बाद तो क्लास ही लेने की इच्छा नहीं करी यार। दीवारों को पढ़ाने में मजा थोड़ी आता है यार, दीवारों को पढ़ाने में मजा नहीं आता। खूब कोशिश की कि यार चलो ले लेते हैं पढ़ाना यार। हम्म मैंने कहा बच्चों को ही पढ़ाएंगे यार, जो भी पढ़ाएंगे। ऑनलाइन बच्चे हैं, ऑनलाइन बच्चों से भी इतना विशेष प्रेम नहीं है हमारा, हमारा प्रेम ऑफलाइन वाले बच्चों से ज्यादा है, है ना? तो इसीलिए क्या है, ऑनलाइन वाले बच्चे अभी कोई है रूम में सुन रहा है तो अभी बाद में सुनेंगे कि हमसे प्रेम नहीं है। अच्छा, तो क्या बात चल रही थी अपनी यहाँ पर, इसके ऊपर बात किया गया कि भाई स्पर्शी कुंजी जोकी बेसिकली क्या है, तो जोकी एक चालक छड़ होती है, है ना। तो यहाँ पर जोकी एक, मैं जोकी के इधर ऐसे कर रहा हूं यार ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये वो वाली जोकी है, ये वो वाली जोकी नहीं है, है ना। तो जोकी जोकी में फर्क नजर आना चाहिए आपको। जोकी एक चालक छड़, चालक छड़ होती है, ठीक है, चालक छड़ होती, चालक छड़ होती है, ठीक है। अच्छा देखना, ये आपके पास क्या है, मीटर इंस्ट्रूमेंट के बारे में बता दूं कि मीटर इंस्ट्रूमेंट व्हीटस्टोन ब्रिज की तुलना में अधिक सुग्राही होता है। मीटर इंस्ट्रूमेंट जो होता है ना, वो व्हीटस्टोन ब्रिज की तुलना में अधिक सुग्राही होता है। तो अगला पॉइंट मैं यही लिखने वाला हूं कि metre bridge, metre bridge, metre bridge Wheatstone सेतु की तुलना में, metre bridge Wheatstone bridge bridge की तुलना में तुलना में अधिक सुग्राही होता है, तुलना में अधिक अधिक सुग्राही ग्राही होता है। तो ये जो है वो ज्यादा सुग्राही होता है। तो अगर मान लो कंपैरेटिवली क्वेश्चन आता है कि व्हीटस्टोन ब्रिज और meter bridge के अंदर आप बताओ कि कौन ज्यादा आपके पास क्या है, सेंसिटिव है, तो आप क्या बोलोगे कि इसमें meter bridge जो है वो ज्यादा सेंसिटिव है, ज्यादा सुग्राही है, ठीक है ना। ये आपने ध्यान रखना है। तो काफी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अभी आपके सामने आ चुके हैं। अभी आपको पता लग गया कि meter bridge बेसिकली क्या होता है, meter bridge जो है क्या नापता है, meter bridge जो है किस सिद्धांत पर आधारित होता है, काफी सारी चीजें आपको पता लग गई है। अभी हम बात करते हैं meter bridge जो है उसके सर्किट के ऊपर बात करते हैं। meter bridge का सर्किट होता क्या है, या meter bridge से जब हम अननोन रेजिस्टेंस ज्ञात करेंगे तो किस तरीके से ज्ञात प्रतिरोध के मान की गणना करेंगे। चलो फटाफट जो है एक प्यारा सा सर्किट बनाते हैं यहाँ पे। जैसे कि मान लो ये जो है मेरे पास कंडक्टिंग स्ट्रिप्स है, है ना, कंडक्टिंग स्ट्रिप्स मतलब चालक पत्तियां हैं, ठीक है। हाँ विजय, पढ़ते रहे तो हर त्योहार और भी अच्छा हो जाएगा। गुड मॉर्निंग महेंद्र, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, क्योंकि अगर पढ़ते रहे तो आप सोचो जॉब लग जाएगी, और जॉब लग जाएगी ना तो फिर तो मजे ही मजे हैं। सारे तीज त्योहार, हर दिन ही त्योहार हो जाएगा फिर तो आपका। और अभी देखना, ये मेरे पास एक कंडक्टिंग स्ट्रिप्स ले ली मैंने, और इन कंडक्टिंग स्ट्रिप्स को मैं, इन कंडक्टिंग स्ट्रिप्स, कंडक्टिंग स्ट्रिप्स समझते हो ना, चालक छड़े होती है। अभी देखेंगे अपन चालक छड़े किस तरीके की। ये कंडक्टिंग स्ट्रिप्स हमने ली है, और इन कंडक्टिंग स्ट्रिप्स के कंडक्टिंग स्ट्रिप्स मैंने इस तरीके से ले ली, और यहाँ पे मैं एक सर्किट अरेंज करूंगा आप सबके लिए। चलो, तो यहाँ क्या कर रहा हूं मैं, इस जगह पर, इस जगह पर मैं एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगाता हूँ। यहाँ पे क्या कर दिया, ये एक रेजिस्टेंस बॉक्स एम्प्लॉय कर दिया तरीके से। ये रेजिस्टेंस बॉक्स जो है वो आपके पास क्या है, एस है। अच्छा देखना, जो भी रेजिस्टेंस हमें ज्ञात है उसे हम एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, है ना, उससे हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। व्हीटस्टोन ब्रिज में बताओ एस क्या है, हाँ एस क्या है, standard variable resistance, standard variable known resistance. इसका मतलब अगर मैं आपसे रेजिस्टेंस बॉक्स की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब यहां से मैं कोई रेजिस्टेंस निकालूंगा, और जो भी रेजिस्टेंस मैं निकालूंगा वो रेजिस्टेंस मुझे ज्ञात होगा, है ना, वो रेजिस्टेंस जो है वो मुझे क्या होगा, ज्ञात होगा। तो यहां पर क्या है, ये मैं एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगा रहा हूं, इसको बोलेंगे हम रेजिस्टेंस बॉक्स, और ये कनेक्ट कर दिया मैंने रेजिस्टेंस बॉक्स यहाँ पे, ठीक है, ये रेजिस्टेंस बॉक्स है, तो यहाँ पे लिख देते हैं अपन रेजिस्टेंस बॉक्स, बॉक्स, ये रेजिस्टेंस बॉक्स, क्लियर। और रेजिस्टेंस बॉक्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे कि भैया ये जो है आपके पास क्या है, एस है, एस है, बॉक्स आपके एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चलो इसके बाद देखो यहां पर हम एक और प्रतिरोध लगा रहे हैं, और ये प्रतिरोध जो है ये हमारे लिए क्या है, एस है, आर है, ये आपके पास क्या है, आर है। अब आप देखो आर जो है वो क्या है, अज्ञात प्रतिरोध। व्हीटस्टोन ब्रिज में मैंने आपके पास क्या है, आर जो है अज्ञात प्रतिरोध लिया था, तो ये जो है मेरे पास क्या है, अज्ञात प्रतिरोध, तो हम बोलेंगे अज्ञात प्रतिरोध, ये रहा आपके पास अज्ञात प्रतिरोध, अननोन रेजिस्टेंस है, यहाँ पे एम्प्लॉय कर दिया। चलो इसके बाद जो है हम लोग यहाँ पर एक वायर लगा देते हैं। तो यहाँ पे मैं एक वायर लगा रहा हूँ और वायर आपके लिए जो है इस जगह से हमने वायर लिया और ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वायर कनेक्ट कर दिया। अच्छा इस वायर को मैं थोड़ा सा थिक कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा थिक कर देते हैं इसको। चलो थोड़ा सा थिक कर दिया, पतला नहीं होना चाहिए यार, मोटा पतला फिर कोई ना मैनेज कर लेना आप लोग, है ना। इसकी कंडीशन के अंदर आपके मोटा पतला नहीं होना चाहिए। अभी आप देखिए यहाँ पर जो है चीजें क्लियर है आपको। अब ये आपके पास है ए, है ना, और ये आपके पास है बी। अच्छा ए व बी नहीं दूंगा मैं, इसका नाम बिल्कुल उधर की तरफ दूंगा, जैसे जैसे आपने वहां इस्तेमाल किया था ना व्हीटस्टोन ब्रिज के अंदर अपन ने क्या किया था। चलो खैर कोई ना, दे दो यार ए और बी, ये आपके पास ए और छोड़ो यार, व्हीटस्टोन ब्रिज कब तक घसीट के लेके चलोगे, है ना, बहुत हो गया व्हीटस्टोन ब्रिज। अभी आपके पास क्या है, यहाँ पर हमने ये कनेक्ट कर दिया और इस जगह पर क्या करेंगे हम आपके एक और सर्किट आपके जोड़ रहे हैं, तो देंगे सप्लाई। तो सप्लाई देने के लिए मैंने क्या किया, यहाँ से आपके पास क्या है वायर जोड़े और वायर जोड़कर इस जगह से मैं आपके बाहर निकाल रहा हूँ इस जगह। तो इस जगह मैंने एक सोर्स दिया है इसको, ये रहा वो सोर्स। यहाँ पर मैंने कुंजी लगाई, ये कुंजी आपके पास क्या है के, और इस जगह पर मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा आपके पास किससे, रियोस्टेट से, ठीक है। तो ये मेरे पास वो रेस्पेक्टिवली रियोस्टेट है, यहाँ से बाहर निकाल सर्किट आपके बन गया, ठीक है, ये सर्किट आपका बन गया। अब आप देखना यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, इस जगह से और इस जगह पर यहाँ लगा रहा हूं मैं एक आपके गैल्वेनोमापी। यहाँ पर हम क्या लगा रहे हैं, गैल्वेनोमापी लगा रहे हैं और इस गैल्वेनोमापी को यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं। आपको पता है ना गैल्वेनोमापी जब हम जोड़ते हैं, और ये आपकी एक कुंजी दे दी मैंने इस जगह पे, और ये वाला पॉइंट आपके पास जो है मैं जे लिख रहा हूँ, this is जे, जो की जो स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट आपको प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। अब आपको पता है ना यहाँ पर हम ये जोकी से स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट लगाएंगे और इस जगह पर मैं एक की दे रहा हूं, ये जो है वो है के वन, ये आपके पास है के टू, ये आपके पास है आर एच रियोस्टेट, ठीक है। और यहां से इसको कनेक्ट कर दो इस जगह पर, बाकी चीजें हटा दो, हम्म चलो ये बन गया आपके meter bridge. अच्छा बढ़िया बात पता है क्या है कि आपके एग्जाम में meter bridge सर्किट नहीं आने वाला है ना, meter bridge सर्किट से कुछ नहीं आने वाला। अच्छा देखो यहाँ पर जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपके ए बी है, और ए बी के बारे में थोड़ी बातें कर लेते हैं कि ये ए बी जो है वो मेरे पास एक मीटर है। अच्छा एक मीटर को हम क्या बोल सकते हैं, सौ सेंटीमीटर बोल सकते हैं।
आप बोलोगे यस सर, एक मीटर को 100 सेंटीमीटर बोल सकते हैं। अब अगर एक मीटर को 100 सेंटीमीटर बोल सकते हैं ना, और अगर मान लो ये यहाँ पर एल, ये जीरो डिफ्लेक्शन दे रहा है, ये लंबाई अगर आपके पास एल है तो ये रिमेनिंग यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई जो होगी वो होगी 100 माइनस आपके एल। ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो कि अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर आपके यहाँ तक जो है ये वाला आपके पास क्या है, एल है, है ना, तो आपके यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक जो है वो आपके 100 माइनस आपके एल है, ठीक है। ये कुंजी है, क्लोज कर दो आप, ठीक है। यहां से जो है ये कुंजी K2 है, डॉट लगा रखा है, इसका मतलब ये क्लोज ही है, डॉट नहीं लगा होता तो इसका मतलब ओपन है। आपको पता होना चाहिए की ये बेसिकली आपके पास क्या है, की है, ये क्या है, की है। और इस की को हम क्या बोलेंगे, ओपन की। क्या बोलेंगे इसको, ओपन की। दोबारा देखना, ये फिर मैं एक की बना रहा हूं और अगर मैं यहाँ पे ऐसा कर देता हूं तो इसको कहते हैं क्लोज की, ये क्लोज की है ना। चलो वैसे कि मान लो आपको पता है कि यार ये अगर मान लो की है और ये ऐसे है तो ये आपके पास क्या हो जाएगी, ओपन। और अगर ये आपके पास की बनाई हुई है और ये ऐसे है तो इसको क्या बोलेंगे हम, क्लोज बोलेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपके पास क्या हो गया, स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस हो गया, रेजिस्टेंस बॉक्स के अलावा अज्ञात प्रतिरोध हो गया, ठीक है, साथ ही साथ आपके ये एल हो गया और वो 100 माइनस एल हो गया, ये जोकी है, ठीक है। ये आपके पास क्या है, जे जो है, जे जोकी है, सर्पी कुंजी जिसको हम कहते हैं, ठीक है। ये तार जो होता है ना, ये वाला तार, ये तार है, और इस तार की खास बात देखना क्या है, ये आपके पास है आ, समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का, है ना। समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का मतलब है कि मोटा पतला नहीं है, भले मैंने बनाया इसको मोटा पतला है, लेकिन ये मोटा पतला नहीं है, है ना। ये जो आपके पास है समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का होगा। समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल रखूंगा ना तो आपके डायमीटर समान हो जाएगा, समान व्यास, ठीक है, हो जाएगा। तो यहाँ क्या क्या शब्द मिलता है, एक शब्द मिलेगा समान मोटाई, समान मोटाई, जब आप बुक्स खोलोगे ना तब मिलेगा, या फिर आपको मिलेगा यहाँ पर समान अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ, ठीक है ना, आपके पास क्या है, क्षेत्रफल, समान अनुप्रस्थ क्षेत्रफल का मिलेगा। अच्छा, इसका जो है आपके होता क्या है, यहाँ पर अगर हम बात करें कि तार के होता किसका है, बोले तार होता है मैग्नीन का, क्या होगा मैग्नीन, या फिर आपके पास क्या है कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन जिसको कि हम आपके यूरेका भी बोलते हैं, ठीक है ना, ये आपके बेसिकली यूरेका वायर होता है।
तो ये आपके पास जो आप स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट के लिए जो वायर होता है, मीटर इंस्ट्रूमेंट में जो हम वायर यूज करते हैं, इस वायर को हम मैग्नीन या कॉन्स्टेंटन का बनाते हैं, ठीक है ना। ये समान मोटाई मतलब समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का तार होता है, ठीक है, और बाकी सर्किट अरेंजमेंट इस तरीके का नजर आता है। और इससे हम क्या करते हैं, अज्ञात प्रतिरोध के मान की गणना करते हैं। कर लिया। इस क्लास को फटाफट लाइक करो और शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाओ। चैनल पे जो हमारे नए व्यूवर्स आ रहे हैं वो आपके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। क्लासें रेगुलर डेली क्लासें डल रही है। अच्छा, टॉपिक वाइज टेस्ट भी अभी आपके नाइट में आती है, डेली क्लास है। जैसे कि मान लो बड़ी बड़ी क्लासें हैं और नहीं हो पाता है लाइव आपका आना, तो हम लोगों ने जो टॉपिक है ना, मान लो meter bridge हुआ, कैल्विन ब्रिज हुआ, व्हीटस्टोन ब्रिज हुआ, फैक्टर के अंदर depreciation factor, ripple factor, individual है ना। कई बार होता है आपको सब कुछ आता है, कोई एक टॉपिक नहीं आता, ठीक है। आपने कुछ नहीं किया, dj sir classes channel पर आए और उस चैनल पर आके अपने सिर्फ उस टॉपिक को डाला और उस टॉपिक का वीडियो देख के निकल गए। अच्छा है ना, अच्छा है कि नहीं है? कोई पर्टिकुलर एक चीज आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है इलेक्ट्रिकल का, वो क्लियर करना आना है आपको, उससे क्या क्वेश्चन बनता है, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है या नहीं है, ये चीज चेक करनी है आपको। तो बस वो टॉपिक पढ़ो और निकल लो। तो हमने इस तरीके से भी किया है और अभी आपके इंडिविजुअल सेपरेट आ रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, जिसमें इस वीडियो में केवल डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर डिस्कस, इसके अलावा आपके व्हीटस्टोन ब्रिज आ रहा है तो केवल व्हीटस्टोन ब्रिज का सेपरेट वीडियो है। अगर आपके और दूसरे कोई फैक्टर है जैसे कि ट्रायंगल के अंदर अपन इंपेडेंस ट्रायंगल, तो केवल इंपेडेंस ट्रायंगल का एक वीडियो है। इस तरीके से रात को आते हैं ये वीडियो, और अभी चालू हुआ है ये, अभी बीच में ही चालू हुआ है, ज्यादा भी क्लासें नहीं है, चार ही क्लासें आई है और रेगुलर आती रहेगी। तो लाइव सेक्शन में तो है ही सर, हम लोग लाइव पढ़ ही रहे हैं इसके अंदर बिल्कुल क्लासरूम की तरह, ऑफलाइन आपके क्लासेस की तरह। लेकिन वहां जब आप टॉपिक वाइज ढूंढोगे ना dj sir classes के चैनल पर, तो आपको टॉपिक वाइज भी काफी कुछ देखने को मिल जाएगा। योगेश कुमार, जय हिंद, जय श्री राम।
चलो डन है, आगे बढ़ जाए। तो अभी देखना क्वेश्चन, इस डायग्राम को याद कर लेना, बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएंगे। उदाहरण के तौर पर इसकी शक्ल भाई साहब की तरह मिलती कि नहीं मिलती? बड़े भाई साहब व्हीटस्टोन ब्रिज, हाँ? देखो इधर की तरफ इधर ये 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 ये, क्लियर। अच्छा दूसरी चीज हम बात करते हैं कि यहां पर इसका ये जो 100 सेंटीमीटर मैंने लिखा है, ए बी बराबर 100 सेंटीमीटर, एक मीटर खासा होता है यार, है ना, एक मीटर इतना होता है, ठीक है। वैसे नॉर्मल आदमी ऐसे बताता है, मैं थोड़ा सा ब्रॉड ज्यादा हूं ना, लंबा चौड़ा ज्यादा हूं, तो मेरा एक मीटर जो है वो ज्यादा निकल जाता है। अभी जब भी मैं दिवाली के दिन वायर लेने जाता हूँ ना, छोटे मोटे टुकड़ा, तो मैं कहता हूँ मैं नापूंगा एक मीटर, तो बोलता है नहीं नहीं हम आपको नापने नहीं देंगे। मैं क्यों यार, एक मीटर यहां से लेकर यहां तक नापते तो एक मीटर हो जाता है, है ना। अब वो जो है आपके नापता है ऐसे, मैं तो यार चल मैं भी नाप लूंगा ऐसे, लेकिन मेरा नापूंगा। बोले नहीं नहीं आपका नहीं नापने देंगे यार, आपका नापते ज्यादा जाता है। तो अभी आपके क्या है वो यहाँ तक होता है एक मीटर। अब बताओ यार इतना बड़ा इंस्ट्रूमेंट, छोटा मोटा इंस्ट्रूमेंट थोड़ी है, बड़ा इंस्ट्रूमेंट है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है विशेष रूप से कि एक बड़ा इंस्ट्रूमेंट है। अब आपको ध्यान रखना है कि तार बोले समान मोटाई या समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का होता है। इसके अलावा तार किसका बना होता है, बोले मैग्नीन या कॉन्स्टेंटन का बना होता है। कॉन्स्टेंटन का नाम यूरेका होता है, आप जो पॉपुलर नेम है ना इसका बहुप्रचलित प्रचलित नाम वो है यूरेका। अब आपकी एक बात तो समझ में आ गई होगी, मैग्नीन और कॉन्स्टेंटन देखते हैं, अच्छा क्यों इस्तेमाल किया गया है इसका इस्तेमाल। इसका इस्तेमाल ये किया गया है कि ड्यूरिंग the आपके रेजिस्टेंस मेजरमेंट अगर टेम्परेचर रेस होता है तो तार के प्रतिरोध में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन अपेक्षित ना हो, और अगर प्रतिरोध आपके का, का टेम्परेचर बढ़ भी जाए तो तापक्रम में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप तार के प्रतिरोध में परिवर्तन ना हो। लो टेम्परेचर कोएफिशिएंट का आपके वायर है, इस मटेरियल है, इसलिए इसका इस्तेमाल किया गया है, ठीक ना। अब ये चालक स्ट्रिप देखो क्यों इस्तेमाल की गई है, आपको याद है व्हीटस्टोन ब्रिज के अंदर हमारे जॉइंट रेजिस्टेंस आ रहा था, उन जॉइंट का रेजिस्टेंस ज्यादा आएगा, और जब मैं आपके पास ये स्ट्रिप्स यूज करूंगा ना, और स्ट्रिप्स यूज करते से ही आप देखो आपके स्ट्रिप्स यूज करने का कॉन्सेप्ट क्या हुआ, मेरे पास एक तो पॉइंट है और एक आपके पास क्या है, ये स्ट्रिप है। एक तो मेरे पास पॉइंट है और एक आपके पास क्या स्ट्रिप है, ठीक है। अच्छा बताओ आर का फॉर्मूला मुझे आप में से कौन बताएगा? आर इज इक्वल टू क्या बोलेगा, रो एल बटा ए, है ना। रो आपके पास क्या है, एल बटा ए। अब आप देखो ये अगर एरिया का वैल्यू मैं बढ़ाऊंगा तो रेस्पेक्टिवली रेजिस्टेंस का मान डाउन होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो अगर मैं आपके एरिया की वैल्यू बढ़ाने जा रहा हूं तो रेजिस्टेंस का वैल्यू कम होगा। आप देखना इस पॉइंट का एरिया कम था इसलिए इन पॉइंट्स के रेजिस्टेंस ज्यादा थे। रेजिस्टेंस मेजरमेंट में अगर जॉइंट में रेजिस्टेंस ज्यादा निकल कर आ रहा है तो वो कहीं ना कहीं तो आ रहा होगा पिक्चर में। अब वो पिक्चर में जब जाएगा तो उस वक्त ऑटोमेटिकली एरर दिखा देगा, ऑटोमेटिकली आपके त्रुटि प्रदर्शित कर देगा। हाँ पूर सिंह गुड मॉर्निंग, झालावाड़ की धरती से, अभी तक झालावाड़ में ही हो पूर सिंह, आप फटाफट आ जाओ यहाँ पे। कोटा की धरती जो है आ, इंतजार कर रही है आपका, है ना, एक कोटा की धरती आपका इंतजार कर रही है। चलो हम क्या कह रहे थे यहाँ पे, ये आपके पास क्या है, इसका एरिया बढ़ाया है, और जैसे ही मैंने आपके इसके एरिया को बढ़ाया वैसे ही इसके रेजिस्टेंस का अमाउंट मान डाउन हो जाएगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यार स्ट्रिप्स क्यों यूज की गई है, पॉइंट क्यों नहीं लगाए हैं। अब देखो इसके संतुलन अवस्था में बात करते हैं। संतुलित अवस्था में ये डायग्राम समझ में आ गया सभी बच्चे? अभी मैं डायग्राम पे वापस आ जाऊंगा, पहले हम आगे बढ़ते हैं। डायग्राम यहाँ, हाँ, अब देखना सेतु की संतुलित अवस्था में सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस बॉक्स से एक रेजिस्टेंस निकालेंगे। जैसे इस रेजिस्टेंस बॉक्स से निकालेंगे और इस कुंजी को प्रेस करेंगे तो दबाएंगे। अभी आप देखना ये सर्किट आपके चालू हो जाएगा। अब सर्किट चालू होते से ये K1 को भी सर्किट में ले लेंगे। अच्छा देखो यहाँ पर जो गैल्वेनोमापी की प्रोटेक्शन के लिए दी जाती है, ये हमारा गैल्वेनोमापी है और ये कुंजी K1। तो अक्सर इस कुंजी K1 पर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है कि भाई साहब ये कुंजी K1 क्यों लगा रखी है, है ना, ये कुंजी K1 क्यों लगा रखी है। तो कुंजी K1 basically क्या होती है, सुरक्षा हेतु इस्तेमाल की जाती है, सुरक्षा हेतु इस्तेमाल की जाती है। अब देखो या तो आप क्या करो, यहाँ पर एक रजिस्ट ये आपके की लगा दो, या तो आप क्या करो एक की लगा दो, और अगर आपको की नहीं लगाना ना मत लगाओ। हमारे पास एक अरेंजमेंट और है, अगर आप की नहीं लगाना चाहते, जैसे कि मान लो आपकी इच्छा हो रही है कि गुरुजी मैं ये गैल्वेनोमापी जो है ना, ये जो गैल्वेनोमापी आप लगा रहे हो, मैं गैल्वेनोमापी को सर्किट में लगाना चाह रहा हूं, इस तरीके से लगाऊंगा, जिस पॉइंट को आप जे बोल रहे हो, ये पॉइंट आपके कहीं से आएगा, जहां से भी आएगा, है ना, ये आपके सोर्स से आएगा। और आपने यहां पर ये जो कुंजी लगा रखी है, आपने यहां पर ये जो आपके पास ये कुंजी लगा रखी है, ये वाली कुंजी K1, K1, इसको नहीं लगाना चाहता, ठीक है ना, मैं इसको नहीं लगाना चाहता, मत लगाओ, जरूरी नहीं है, है ना। आप यहां पर क्या कर दो, एक शंट रेजिस्टेंस दे दो, एक शंट रेजिस्टेंस डालो, ठीक है, आप शंट रेजिस्टेंस डालोगे। शंट रेजिस्टेंस बेसिकली ये प्रोटेक्टिव रेजिस्टेंस, ठीक है ना। जब आप आपके पास क्या है प्रैक्टिकल को चालू करोगे तब इस शंट रेजिस्टेंस को बाईपास, शंट रेजिस्टेंस को आउट कर देना, ठीक है ना। जब सर्किट में आप डालोगे शुरुआत में, तो शुरुआत में क्या है शंट रेजिस्टेंस के साथ ही डालना। बात समझ में आ गई, है ना। मतलब हम गैल्वेनोमापी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए दो अरेंजमेंट कर सकते हैं। एक अरेंजमेंट आपके उसके सीरीज के अंदर की लगा के, जिसे हम K2 के बाद ऑपरेट करेंगे, रेजिस्टेंस बॉक्स से एक रेजिस्टेंस के बाद, ठीक है ना। दूसरा नहीं तो हम क्या करेंगे, आपके पास शंट रेजिस्टेंस लगा देंगे। शंट रेजिस्टेंस लगाने से आपके पास क्या है, गैल्वेनोमापी डायरेक्ट करंट नहीं जाएगी, शंट से जाएगी, और जैसे ही प्रैक्टिकल करेंगे उस शंट को हटा देंगे और आपके पास क्या है, गैल्वेनोमापी को सर्किट में ले लेंगे, ठीक है ना। ये एक व्यवस्था है। तो देखो meter bridge के संतुलन की अवस्था में।
अगला पॉइंट आपके पास क्या हो गया, मीटर सेतु की संतुलित अवस्था में, संतुलित अवस्था अवस्था में, है ना, तो मीटर बेचू की सेतु की संतुलित अवस्था में व्हीटस्टोन व्हीटस्टोन सेतु सेतु के व्हीटस्टोन सेतु की संतुलित समीकरण से, संतुलित संतुलित समीकरण समीकरण की सहायता से, सहायता से, ठीक है। अब देखना यहां पर जो है आप क्या कर रहे हो, व्हीटस्टोन सेतु की संतुलित अवस्था में समीकरण ले रहे हो। अब व्हीटस्टोन सेतु की अवस्था में समीकरण क्या थी, संतुलित अवस्था में समीकरण थी कि P बटा Q बराबर R बटा S, ठीक है ना, ये आपके संतुलित अवस्था में समीकरण थी। अब मैंने आपसे क्या कहा है कि आपने ये समीकरण याद रखना है, नो डाउट, है ना, कि आपको ये समीकरण याद होना चाहिए, लेकिन देखो यार रटन विद्या नहीं लगानी है, समझ रहे हो। P की जगह P रखूंगा, Q की जगह Q रखूंगा, R की जगह R रखूंगा, S की जगह S रखूंगा। मैंने आपसे कहा था कि यार ब्रिज जब संतुलित अवस्था में आएगा, व्हीटस्टोन ब्रिज जब संतुलित अवस्था में आएगा तो ये आपके पास देखो P होगा, ये आपके पास Q होगा, ये R होगा और ये S होगा। कहीं आपके पास जो है जब डेरिवेशन हम करवाते हैं तो कई टीचर्स जो है सर्किट डायग्राम इस तरीके से बना देते हैं, ये आपके पास क्या है, P है, ये Q है और ये आपके पास S है और ये R है, है ना। अब आप बताओ यार, आप गलत गलत बताओगे क्या? नहीं, गलत नहीं बताओगे। आपने क्या करना है, ratio of this arm is equal to ratio of this arm, ये बताओगे, है ना। आप क्या बोलोगे, इसका रेशियो इसके रेशियो के बराबर है, है ना, इसका रेशियो इसके रेशियो के बराबर है, बात खत्म हो गई, ठीक है। अब वो किधर क्या लगा रहा है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, है ना। अभी आप देखो, मैं मेरे सर्किट ये वाला फॉर्मूला है, है इस फॉर्मूले का मतलब मेरे को भी पता है और मैंने मेरे बच्चों को भी बता रखा है। मेरे बच्चों को पता है कि P बटा Q और R बटा S नहीं, आधे लड़के तो P का है, P का है, P का है, Q का है, Q का है, R का है, S का है, ऐसा नहीं ढूंढना, है ना। आप इधर आओ, आपके सर्किट की तरफ आओ और यहां से इसके कॉन्सेप्ट को पकड़ो। ये रहा आपका, आप बताओ ये अगर मान लो एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है और एक ये दूसरा पॉइंट ये वाला है, तो अगर मैं इसको खींच दूं तो आप बताओ ये नीचे वाला सर्किट ही बन रहा है ना, सेम बन रहा है। तो आप बताओ इसका रेशो के रेशो के बराबर होगा कि नहीं होगा? यस और नो? हाँ गुरुजी, इसका रेशो इसके रेशो के बराबर होगा। मींस आपके S अनुपात R जो है वो L अनुपात 100 माइनस L के बराबर होगा। अगर आप इधर से देख रहे हो ना तो इधर से देख लो, इधर से देखने में कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आप इधर देखो, इसका अनुपात क्या इस अनुपात के बराबर होगा? बोले यस, इस वाला अनुपात इस वाले अनुपात के बराबर होगा। दोनों एक ही चीज है, एक ही फॉर्मूला आएगा। वरना पता है क्या होगा, जब आप क्या करोगे, कुछ डेरिवेशन देखोगे, अरे यार हंड्रेड माइनस एल ऊपर आ गया, अरे यार हंड्रेड माइनस एल नीचे आ गया, है ना। तो माइंड में आपके पास क्या कंफ्यूजन हुआ रहता है, वो कंफ्यूजन रहना ही नहीं है। आपको सिर्फ सिंपल कॉन्सेप्ट पकड़ना है कि यार मेरे को क्या क्या चीज कैसे कैसे दिया हुआ है, है ना। नाम नंबर तो वैसे भी चेंज हो जाते हैं। तो अब देखो एस आर एल और हंड्रेड माइनस एल के बराबर होगा। एस से आर का रेशो एल से सौ माइनस एल के बराबर होगा, यस और नो। अगर ये आपके पास जीरो डिफ्लेक्शन दे रहा है तो, अगर ये आपके पास क्या है नल डिफ्लेक्शन दे रहा है तो ऐसे ही होगा ना। बस करके देखो अभी जो है, अगर ऐसा समझ में आ गया है तो आपको, अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो आप जो है वो करके देखते हो। तो इधर देखना, एस से आर का रेशो जो है वो एल से सौ माइनस एल के बराबर होगा अकॉर्डिंग टू डायग्राम, है ना। तो मुझे समझ में आया। अब देखो मुझे निकालना क्या है, मुझे ये निकालना है, क्लियर। तो अभी आप देखना ये निकालना है तो सबसे पहले तो इसको उल्टा कर दो। तो इसको उल्टा करोगे तो क्या हो जाएगा, ये आर, ठीक है, ये आर बटा एस बराबर ये क्या हो जाएगा आपके पास हंड्रेड माइनस एल बटा एल, ठीक है। और अब इस एस को उठा के इधर की तरफ ले जाओ तो फॉर्मूला आपके पास क्या बन जाएगा, अज्ञात प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध और ये आर बराबर क्या हो जाएगा हंड्रेड माइनस एल बटा एल इंटू एस, ठीक है। ये अज्ञात प्रतिरोध ज्ञात करने का फॉर्मूला आपके पास आ गया। फटाफट इसको नोट डाउन कर लो। Vishal Singh, Wheatstone bridge, Wheatstone bridge क्या बोलना चाह रहे हो विशाल, बात समझ में नहीं आ रही। व्हीटस्टोन ब्रिज पढ़ना चाह रहे हो या फिर अगर व्हीटस्टोन ब्रिज सेपरेट पढ़ना चाह रहे हो ना तो व्हीटस्टोन ब्रिज का सेपरेट वीडियो भी पड़ा हुआ है। इसके अलावा प्लेलिस्ट में भी आप देखना, कहीं ना कहीं क्लास में जरूर पढ़ाया होगा। एचपी नंबर आपके फोर को स्टार्ट ही मैंने व्हीटस्टोन ब्रिज से किया था। तो ये बेसिकली व्हीटस्टोन ब्रिज ही है, है ना, मीटर इंस्ट्रूमेंट, लेकिन नाम अलग है। तो आप ध्यान रखना, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है बड़ा पॉपुलर। और ये क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन से ब्रिज का आकार सबसे बड़ा होता है। तो आपको बताना पड़ेगा कि व्हीटस्टोन ब्रिज का आकार जो है वो सबसे बड़ा होता है, ठीक है ना। अच्छा, meter bridge का आकार बड़ा होता है, इस आकार को आप ऐसे फील करना, एक मिनट रुको यार, एक डायग्राम आपको दिखाते हैं। चलो एक डायग्राम आपको दिखाते हैं तो आपको इसके आकार के बारे में पता लगेगा। और इंपोर्ट इमेज, हम्म। हम्म। इधर देखो, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। इधर देखो जरा, शायद मुझे लगता है ये आपके पॉट का है। वाला है। हम्म। ये आपके पास जो दिख रहा है ना, ये प्लेट नजर आ रही है आपको, इसको देखो आप, इसका साइज देखो आप, है ना, ये जो स्केल लगा हुआ है बकायदा, ये दिखाता है कि यार कितना बड़ा इंस्ट्रूमेंट है, है ना। तो ये आपके जो आकार है ना, आकार इसका इस तरीके से बढ़ता है। तो जो है देखो ये वाले बेसिकली जो वायर का इंस्ट्रूमेंट का जो साइज आपके पास है ना, साइज किसके कारण बढ़ रहा है, ये इसके कारण बढ़ रहा है। तो यूरेका वायर दे रखा है ना, इस यूरेका वायर को आप फोकस करो। तो यहाँ पर हम्म यहाँ पर ये जो आपके पास आकार दिख रहा है ना, ये वाला आकार, इस आकार के कारण इसका साइज जो है वो आपके पास बड़ा माना जाता है। क्लियर है बात, है ना? क्योंकि जो 100 सेंटीमीटर 1 मीटर का तार आप लगाओगे ना, ये आपके इसकी लेंथ को बढ़ाएगा। साधारण इंस्ट्रूमेंट का आकार छोटा होता है, इसका आकार आपके पास क्या इसलिए बड़ा हो जाता है। क्लियर है बात यहाँ तक? चलो आगे बात करें, आगे बातें करते हैं अपन। तो उधर वाला आपके पास क्या है, हाँ अब देखना इस इंस्ट्रूमेंट में आपने क्या क्या ध्यान रखनी है, क्या क्या बातें याद रखनी है, वो आप तो समझ लो। इस इंस्ट्रूमेंट में आपने पहली चीज तो देखो, जब इंस्ट्रूमेंट में आप प्रैक्टिकल कर रहे होते हो ना, तो आपको ये रिकमेंड किया जाता है कि प्रैक्टिकल के बाद आप सोर्स को हटा दो, है ना। तो परिपथ में आपके अत्यधिक अधिक समय के लिए धारा प्रवाहित नहीं करनी चाहिए। अगर आप बहुत ज्यादा समय के लिए धारा प्रवाहित करोगे तो तार गर्म हो जाएगा, और अगर तार गर्म हो जाएगा तो उसके प्रतिरोध के मान में परिवर्तन आने प्रारंभ हो जाएंगे। पहला प्रिकॉशन जो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, है ना, तो आपके धारा परिपथ में, परिपथ में धारा अधिक समय के लिए प्रवाहित नहीं करनी चाहिए, है ना। परिपथ में धारा अधिक अधिक समय समय के लिए, परिपथ में धारा अधिक समय के लिए प्रवाहित नहीं करनी चाहिए, प्रवाहित प्रवाहित नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। परिपथ में धारा अधिक समय के लिए प्रवाहित नहीं करनी चाहिए, है ना। अन्यथा अन्यथा तो आपके पास क्या है, तार गर्म होगा जिससे प्रतिरोध के मान में परिवर्तन होगा। अन्यथा तार गर्म होगा, तार गर्म होगा, तार गर्म होगा जिससे जिससे प्रतिरोध प्रतिरोध के मान में परिवर्तन परिवर्तन होगा, से प्रतिरोध के मान में आपके परिवर्तन होगा। पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है जब आप इस प्रैक्टिकल को कर रहे हो तो। दूसरा बात आपको क्या ध्यान रखना है, दूसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कि जो जोकी है उसे तार पर रगड़ कर नहीं चलाना चाहिए। अच्छा देखो, ये प्रिकॉशन हमको लगता है कि बहुत नॉर्मल सा, लेकिन क्या होता है जैसे जोकी हाथ में आती है लड़का पता है यूं यूं ऐसे घुमाना चालू करता है, ठीक है। अब आप देखो ये एक लैब का सीन देखते हैं। लैब में लगभग आपके जितने बच्चे लैब में आएंगे तो वे सारे के सारे अगर ऐसा करेंगे तो बताओ तार घिसेगा कि नहीं घिसेगा। आप ये मत समझो कि यार मेरे तार को थोड़े से रगड़ने से तार थोड़ी घिसता है, फालतू बातें कर रहे हैं, फालतू बातें नहीं कर रहे। यहां पर क्या होगा, पहला बैच उसने भी यही किया, दूसरा बैच उसने भी यही किया, तीसरा बैच उसने भी यही किया। अच्छा, एक बैच में चार से पांच लड़के होते हैं। अब एक बैच में चार से पांच लड़के होते हैं तो चार से पांच को अगर यहाँ लैब यहाँ सिखा के नहीं जाएंगे तो वहां पे तो वही काम करने वाले जो उनके जमेंगे, है ना। उनको याद है कि आप आपको टच करना है ना, ये आपके पहला, फिर आपको ये, है ना, फिर आपको चेंज करना है तो ये, ना कि आप ये, है ना। आपको लग रहा है ये ज्यादा आसान है यार, ये बिल्कुल हिल रहा है, है ना, गैल्वेनोमापी का डिफ्लेक्शन आपके हिल रहा है, या इधर से ऐसे घुमाओगे आप सामने की तरफ डिफ्लेक्शन देखते हुए, तो वो चीजें आपको हो सकता है थोड़ी सी आसान सी लगे, लेकिन उससे पता है क्या हो रहा है, आपकी जो पहली शर्त है ना कि तार की जो डायामीटर है वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए, या cross uniform cross section area होना चाहिए। तो अगर आप ऐसे घिसोगे तो वो यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो चेंज हो जाएगा, है ना। और अगर वो चेंज हुआ ना तो फिर अर्थ का अनर्थ होने वाला है, पक्की बात है। आपका जो मेजरमेंट है उसमें एरर आने चालू हो जाएंगे। तो क्या बोलेंगे हम, सर्पी कुंजी, सर्पी कुंजी, सर्पी कुंजी मतलब स्पर्शी कुंजी, है ना, स्पर्शी कुंजी के जोकी, जोकी जो है सर्पी जोकी को तार पर तार पर घिसकर नहीं चलाना चाहिए, घिसकर घिसकर है ना नहीं चलाना चाहिए, नहीं चलाना चलाना चाहिए, चलाना चाहिए, अन्यथा तार का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगा, है ना। अन्यथा अन्यथा तार का क्रॉस सेक्शनल एरिया, अनुप्रस्थ काट क्षेत्र, अनुप्रस्थ अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का मतलब है क्रॉस सेक्शनल एरिया। अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल मतलब आपके पास क्या है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का मतलब आपके पास है cross sectional area, cross sectional area, area non uniform हो जाएगा, मतलब आपके बदल जाएगा या, या आपके डिस्टर्ब हो जाएगा, है ना। तो आपके नॉन यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म ये ध्यान रखना, नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगा, हो जाएगा मतलब कहीं से तो उसकी मोटाई ज्यादा हो जाएगी और कहीं से आपके पतली हो जाएगी, और ये बहुत गलत बात है हमारे आपके पास क्या है meter bridge के लिए, ठीक है। तो अभी मुझे बताओ meter bridge से अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे तो हिट कर दोगे, यस और नो? ये ऑनलाइन जो पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन जो देख रहे हैं वो बताओ यस और नो, अगर meter bridge से क्वेश्चन आते हैं तो। चलो मैं आपसे कुछ ओरल क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आप फटाफट कमेंट बॉक्स के अंदर जो है उनके आंसर जो है देना, टाइप करके देना, ठीक है। पहला क्वेश्चन, meter bridge किस प्रिंसिपल पर आधारित है? नल डिफ्लेक्शन, है ना, क्या होगा? Null deflection. Very good. Meter bridge किस प्रिंसिपल पर आधारित है? Null deflection. आप बताओ निम्न में से कौन सा आपके ब्रिज जो है वो आकार में बड़ा होता है? Metre bridge, slide wire instrument, ठीक है ना, ये आकार में बड़ा होता है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं आपसे पूछता हूं कि meter bridge की सहायता से क्या ज्ञात करते हैं? अज्ञात प्रतिरोध। क्या ज्ञात करते हैं हम? अज्ञात प्रतिरोध के मान की गणना करते हैं, ठीक है ना। अभी अगर मैं बात करता हूं कि meter bridge के अंदर जो वायर होता है वो काय का बना होता है, meter bridge में वायर जो है वो काय का बना होता है, तो आप बोलोगे यूरेका का। काय का बना होता है आपके? यूरेका का। मैग्नीन हो गया, यूरेका हो गया, है ना, जिसे कि हम कॉन्स्टेंटन भी बोलते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। अच्छा, meter bridge में अगर कोई डाउट होना तो मेरे से बात कर लो, और अगर नहीं डाउट है ना तो फिर आगे बढ़ते हैं अपन।